How to install PE recovery, Pixel Experience recovery in your Redmi devices. तो hey guys, Umesh here from Tech Mentor. तो गाइज आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि कैसे आप इंस्टॉल कर सकते हो Pixel Experience Recovery या फिर lineage os recovery आपके Redmi devices के अंदर। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक वॉच करिए और आप आसानी से इंस्टॉल कर पाएंगे आपके डिवाइस के अंदर Pixel Experience वाली रिकवरी या lineage os वाली रिकवरी। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं without wasting time, let's begin. तो यहाँ मैं सबसे पहले बात करूँ तो यहाँ पे आपको क्या-क्या रिक्वायरमेंट होगी Pixel Experience Recovery install करने के लिए, उनकी बात करते हैं। तो सबसे पहले तो आपका जो डिवाइस है उसका बूट लोडर जो है वो अनलॉक होना चाहिए। अब बूट लोडर अनलॉक कैसे करते हैं उसके लिए मैंने एक सेपरेटली वीडियो बना रखी है, आप जाके चैनल पे विजिट कर सकते हो। साथ ही साथ जो भी वीडियोस है रिकमेंडेड वो उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी, वहाँ से भी आप जाके चेकआउट कर सकते हो। दूसरी चीज़, यहाँ पे आपके डिवाइस के अंदर कोई भी कस्टम रिकवरी इंस्टॉल होनी चाहिए पहले से। तो यहाँ पे मेरे डिवाइस जो है मैं यूज़ कर रहा हूँ अभी Redmi Note 9 Pro। तो यहाँ पे जो है मेरे डिवाइस के अंदर अभी इंस्टॉल है OrangeFox Recovery. थर्ड जो चीज़ है आपको ध्यान रखनी है, आपको जो है डिवाइस स्पेसिफिक फाइल जो है वो डाउनलोड करनी है। मतलब यहाँ पे मैं जो है Redmi Note 9 Pro use कर रहा हूँ, तो मेरे को जो है Redmi Note 9 Pro की जो फाइल है वो यहाँ पे फ्लैश करनी है। अगर आपके पास कोई और डिवाइस है तो आपको उसी की रिकवरी फाइल जो है वो फ्लैश करनी होगी। आगे आपको रिकवरी कैसे इंस्टॉल करनी है, कैसे आपको फ्लैश करना है, उनकी बात करते हैं। तो सबसे पहले क्या करना होगा, आपको आपके डिवाइस को कस्टम रिकवरी पे बूट करना होगा। तो करते कस्टम रिकवरी पे बूट। इसके लिए आपको सिंपली पावर ऑफ करना होगा। पावर ऑफ करने के बाद आपको power button plus volume up button को प्रेस करके रखना है, जिससे जो है कस्टम रिकवरी पे बूट करेगा। तो जल्दी से करते हैं कस्टम रिकवरी पे बूट। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे सक्सेसफुली मैं बूट कर चुका हूँ OrangeFox Recovery के ऊपर। अब इसके बाद आपको क्या करना होगा, आपकी जो रिकवरी फाइल है Pixel Experience Recovery file या फिर lineage os recovery file, उन दोनों को जो भी आपको इंस्टॉल करना है दोनों में से उनकी जो फाइल है आपको एसडी कार्ड में सेव कर लेनी है। और ये जो फाइल से कहाँ से डाउनलोड करना है आपको, या तो हमारे Telegram Group से या फिर आपको जो है गूगल क्रोम पे सर्च करना होगा आपके पर्टिकुलर डिवाइस के लिए। दोनों में से जो भी रिकवरी आप इंस्टॉल करना चाहते हो, lineage os recovery या Pixel Experience Recovery, उन दोनों में से एक फाइल जो है आपको एसडी कार्ड में सेव कर लेनी है। तो यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलता है OrangeFox Recovery का। तो यहाँ पे आपको यहाँ पे टैप करना है और यहाँ टैप करने के बाद आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। यहाँ से जो है आपको माइक्रो एसडी कार्ड सेलेक्ट करना है। तो माइक्रो एसडी कार्ड सेलेक्ट करने के बाद जो आपका एसडी कार्ड है उनकी फाइल आपको शो हो जाएगी। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, जो भी आपकी Pixel Experience या आप lineage os recovery जो भी इंस्टॉल करना चाहते हो उसको सिंपली आपको सिलेक्ट करना होगा। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको रिकवरी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, उस पर टैप करना है और सिंपली आपको स्वाइप कर देना है। तो इस प्रकार से जो है आपको रिकवरी जो है फ्लैश करनी होगी। अब यहाँ पे आपको कुछ देर वेट करना है और देखते हैं कि यहाँ पे जो इंस्टॉल हुई है या नहीं। अब यहाँ पे आपको रिबूट टू रिकवरी कर देना है।
और यहाँ पे आप देखते हो Redmi का लोगो आ चुका है। अब जो डिवाइस है रिकवरी पे बूट हो रहा है, तो वेट करना है यहाँ पे आपको। तो यहाँ आप देखते हो Pixel Experience Recovery पे सक्सेसफुली बूट कर चुके हैं और इस प्रकार से आप इंस्टॉल कर सकते हो Pixel Experience Recovery. अब बाकी बात करते हैं, आपको वापस से OrangeFox Recovery install करनी है तो वो कैसे कर सकते हो उन उसकी बात करते हैं। तो उसके लिए भी आपको क्या करना होगा, सिंपली आपको जाना है अप्लाई अपडेट के अंदर। यहाँ जाने के बाद आपको जो एसडी कार्ड है उसके अंदर जाना होगा और मेक श्योर कि आपके जो एसडी कार्ड है उसके अंदर ऑरेंज फॉक्स जो रिकवरी है उसकी फाइल हो या फिर जो भी आप रिकवरी इंस्टॉल करना चाहते हो जैसे T W R P Orange Fox copy कर लेनी है। उसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली आपको जो फाइल है उसको सिलेक्ट करना है। जैसे मैं यहाँ पे OrangeFox Recovery की फाइल मेरे सेव है एसडी कार्ड में, तो यहाँ से मैं OrangeFox Recovery install कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देखते हो सिंपली आपको टैप करना है और जो डिवाइस के अंदर जो है रिकवरी वो इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगी। तो इस प्रकार से आप वापस से जो है ऑरेंज फॉक्स या T W R P recovery install कर सकते हो। इंस्टॉलिंग होना स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पे आप देखते हो फ्लैशिंग मेथड। अब यहाँ पे आप देखते हो रिबूट का यहाँ पे शो कर रहा है, थोड़ी देर में रिबूट होगा डिवाइस। और यहाँ पे Redmi का लोगो आ चुका है और यहाँ पे वेट करना है आपको कुछ देर के लिए, ताकि आपको, क्योंकि यहाँ पे आपको कस्टम रिकवरी का बूट एनिमेशन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ देख सकते हो सक्सेसफुली मैंने Pixel Experience Recovery से OrangeFox Recovery वापस से इंस्टॉल कर ली है। और ऑरेंज फॉक्स से मैंने Pixel Experience Recovery या lineage os recovery कैसे इंस्टॉल करते हैं वो भी मैंने यहाँ पे इस वीडियो में बता दिया है। तो I hope ये सब कुछ आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। इसी तरह की हेल्पफुल वीडियोस के लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हो Tech Mentor चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप पिक्सल एक्सपीरियंस रिव्यू के लिए आप लेफ्ट वाली वीडियो देख सकते हो और अगर आप Pixel Experience ROM कैसे इंस्टॉल कर सकते हो उसके लिए राइट वाली वीडियो देख सकते हो। Thank you guys.